हेलो फ्रेंड्स परीदी कुजीन में आपका स्वागत है आज मैं आपको बताने जा रहे हूं बहुत ही आसान रेस्पी जिसका नाम है वेजेटेबल पैंकेक्स बट इन कोरियन स्टाइल आम शुर ये बच्चों को बहुत पसंद आएगा क्योंकि ये खांडे में बहुत ही क्रिस्पी और हेल्दी है तो शुरू करते हैं अपनी रेस्पे इसके लिए सबसे पहले हमें चाहिए एक कप पतली कटी हुई लंबी गाजर एक बड़ा प्याज लंबा कटा हुआ एक बाउल पतली लंबी कटी हुई शिम्ला मिर्च थोड़े सी ग्रीन प्याज स्वागमसार हरी मिर्ची और कुछ टुकड़े पनीर के सारी सब्सक्राइब को मिक्स करने के लिए हम एक बाउल लेंगे उसमें एक कप गाजर डाल दें लंबी कटी हुई शिम्ला मिर्च डाल दें अब हम इसमें एक कप अंड़ा डालेंगे एक को हमने अच्छे से फेंट लिया है अब हम इसमें मिला देंगे अब इसमें एक कप मैदा मिला दे एक छोटा चमच नमक मिला दे आदा छोटा चमच काली मिर्च मिला दे इन सबको अच्छे से मिक्स कर लो इसमें त्री फोर्थ कप पानी डालेंगे और अच्छे से मिला लेंगे हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है अब हम इसे पैन में डालेंगे सबसे पहले हम पैन में दो बड़े चमच ओयल लेंगे पैन के गरम होने पर अब हम इसमें अपना बैडर डालेंगे और अच्छे से फेला देंगे इसको स्पेचले की हेल्प से अच्छे से फेला दें और मेडियम हाइड लोग पे रखें जब तक हमारा पैंकेक रेडी होता है हम इसके डिपिंग सॉस रेडी करते हैं उसके लिए हमने 2 टेबल स्पून स्वया सॉस लिया दो टी स्पून विनिगर एक छोटा चमच चीली फ्लेक्स और औरोगैनो का डाला है एक छोटा चमच सिस्मे सीड और थोड़ा से स्प्रिंग अनिया इन सब को अच्छे से मिक्स कर लें यह हमारा पप चुका है अब हम स्पेचले की हल्प से इसे पलत लेए इसको पलत देने क के बाद हम इसके साइड में थोड़ा सा ओल डालेंगे और इसे फिर से तीन से पांच मिलर तक पकने देंगे यह हमारी दूसरी साइड भी पकके त्यार हो गई है अब हम गयास बंद कर देते हैं हमारा वेजिटेबल पैनकेक बिप सॉस के साथ सर्व करने के लिए रेडी है तो